सो फ्रेंड्स, लास्ट टाइम आपके साथ एक Vacancy का अपडेट मैंने आप पे कवर किया था और ये Vacancy जो थी M P P G C L यानी कि दोस्तों मध्य प्रदेश में जो बिजली विभाग है, जो कि मध्य प्रदेश की पावर जनरेटिंग कंपनी है, तो इसमें वेरियस अलग-अलग पोस्ट पे यहाँ पे वैकेंसीज थी और मैंने आपको बताया भी था ये वैकेंसीज जो यहाँ पे रिलीज़ हुई ना तो ये संविदा बेसिस पे है, ना ये जो है कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है और ना ही ये टेम्परेरी बेसिस पे है, बल्कि परमानेंट रेगुलर बेसिस पे ये वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ की गई और अलग-अलग पोस्ट पे यहाँ पे रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया। और इसमें नर्सिंग की पोस्ट भी थी, staff nurse की पोस्ट थी, PHARMACIST की पोस्ट थी और प्लांट असिस्टेंट ये पद भी इसमें यहाँ पे शामिल थे और साथ ही साथ यहाँ पे जो है इंजीनियर्स की पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल की गई। और ये देखिए करियर्स के जो सेक्शन है इसमें आपको ये पूरा नोटिफिकेशन आपको बताया गया, साफ-साफ यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है रेगुलर बेसिस, तो रेगुलर नियमित तौर पे ये वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई। काफ़ी समय बाद मध्य प्रदेश में नियमित रेगुलर बेसिस पे जो है अलग से वैकेंसीज यहाँ पे निकाली जा रही, तो इसका पूरा एक सेपरेट वीडियो मैंने यहाँ पे कवर किया था। तो वीडियो से संबंधित यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन आपके साथ यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा। अ, कुछ यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं जो यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये Vacancy जो आई है इसकी LAST DATE ऑलरेडी यहाँ पे निकल चुकी है, तो ये वाला डाउट आपका यहाँ पे इसमें यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। कुछ कैंडिडेट्स को यहाँ पे जो है LAST DATE के बारे में यहाँ पे डाउट है, ठीक है। तो LAST DATE की इन्फॉर्मेशन शायद रह गई थी इससे पहले वाले वीडियो में, मुझे ध्यान नहीं रही। वैसे मैं लास्ट में इन्फॉर्मेशन को ये डिस्कस ज़रूर करता हूँ, तो शायद ये इन्फॉर्मेशन रह, रह गई होगी, तो ये वाली जानकारी भी हम लोग इसमें आप पे डिस्कस कर लेंगे। और इसके साथ साथ एग्ज़ाम को लेकर भी कैंडिडेट्स को यहाँ पे सवाल है कि syllabus क्या रहेगा, आ, क्या इसमें आ, आपका एग्ज़ाम होगा या फिर नहीं होगा, एग्ज़ाम होगा तो ऑनलाइन परीक्षा होगी या फिर ऑनलाइन परीक्षा नहीं होगी, ठीक है। और यदि परीक्षा होगी तो उसमें नेगेटिव मार्किंग है या फिर नहीं है, तो ये जानकारी भी डिस्कस करेंगे। एग्ज़ाम का पैटर्न यहाँ पे क्या रहेगा, और कुछ कैंडिडेट्स यहाँ पे ये भी पूछ रहे हैं कि क्या इसमें मेल कैंडिडेट्स आवेदन कर पाएँगे या फिर नहीं, तो मेल फीमेल इसमें आवेदन करें या नहीं, तो ये वाली इन्फॉर्मेशन भी हम लोग इसमें यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ते हैं जानकारी की ओर। तो रेगुलर बेसिस पे ये रिक्रूटमेंट है, नियमित ये भर्ती है और मध्य प्रदेश की जो पावर जनरेटिंग कंपनी है इनके द्वारा ये नोटिफिकेशन आया है। और देखिए सबसे पहले इसका डिटेल नोटिफिकेशन, सबसे पहले इसको हम लोग यहाँ पे ओपन करेंगे, लेकिन इसकी ओर बढ़ने से पहले जितने भी कैंडिडेट्स को यहाँ पे डाउट है जो बोल रहे हैं कि LAST DATE ऑलरेडी यहाँ पे निकल चुकी है, तो देखिए LAST DATE ये वाले रिक्रूटमेंट की नहीं निकली। इससे पहले देखिए नीचे आप लोग यहाँ पे आएँगे इसी के, तो आप लोग यहाँ पे देखेंगे एक असिस्टेंट इंजीनियर का रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया हुआ था रेगुलर बेसिस पे, ठीक है। तो असिस्टेंट इंजीनियर ये Vacancy की लास्ट डेट जो है आई थिंक 28 मार्च थी या फिर उनतीस या 30 मार्च, ऐसी कोई यहाँ पे डेट थी। तो ये अलग यहाँ पे रिक्रूटमेंट था, ठीक है। और अभी ये जो Vacancy आई है आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं ये वाली, तो ये अलग यहाँ पे रिक्रूटमेंट है। तो दोनों में आपको कन्फ्यूज़न में नहीं रहना है। ये नया रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया हुआ है और इसका भर्ती का विज्ञापन अलग है और इसमें अलग-अलग इसमें पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। तो ये डाउट आपका इसमें यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग इसका यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है इसको यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो देखिए ये इसका नोटिफिकेशन है, ये मैंने आपको ओपन करके भी बताया था। इसमें सभी तरीके की पोस्ट थी, ठीक है। ये जानकारी मैं दोबारा से रिपीट नहीं करूँगा। ये सभी पोस्ट आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और staff nurse और PHARMACIST ये पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल थी। सबसे पहली इन्फॉर्मेशन जो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो रह गई थी इसकी लास्ट डेट। तो लास्ट डेट की इन्फॉर्मेशन जो है नीचे आपको टेबल में प्रोवाइड करा दी गई। आइए टेबल की ओर हम लोग यहाँ पे पहुँच जाते हैं। देखिए दो अप्रैल से फॉर्म फिलअप की प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है और 30 अप्रैल जो है आवेदन करने की लास्ट डेट रहेगी। तो 30 अप्रैल रात के 12 बजे तक का आपके पास समय है, आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे। और अभी मैं आपको ऑनलाइन आवेदन करने की लिंक वो भी अभी मैं आपको यहाँ पे दिखा दूंगा। तो अभी आप लोग ये देख लीजिए कि आवेदन करने की जो लास्ट डेट है 30 अप्रैल यहाँ पे रहने वाली है। अब अगला जो सवाल है, मेल और फीमेल कैंडिडेट्स क्या इसमें आवेदन कर पाएंगे या फिर नहीं। तो देखिए सबसे पहले देखिए ये Vacancy का नोटिफिकेशन है, सभी कैटेगरीज में यहाँ पे ये वैकेंसीज हैं, आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे। और यहाँ पे आ, सबसे नीचे की तरफ हमको यहाँ पे आना होगा। पेज नंबर मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा, आप लोग भी चेक कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जितनी भी वैकेंसीज़ हैं आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन इसमें यहाँ पे मैं ऐड करूँगा, जैसे कि 100% जो वैकेंसीज़ हैं, जितनी भी सभी वैकेंसीज़ हैं, इनमें 87% जो है मुख्य भाग के तौर पे यहाँ पे रहेंगी और शेष बाकी की जो बची कुची हैं 13% यहाँ पे ये भाग यहाँ पे कवर करेगा। तो जो वैकेंसीज जितनी भी हैं, नौ अलग अलग तरीके के पद यहाँ पे जो निकाले गए, ये कुल मिला के 191 पोस्ट हैं। और नीचे आप लोग यहाँ पे आएंगे तो देखिए आप लोगों को ये डाउट है ना कि मेल अप्लाई करें या फिर फीमेल अप्लाई इसमें करें। तो देखिए मेल और फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर पाएंगी। देखिए फीमेल्स के लिए यहाँ पे अलग से सेक्शन दिया गया है, तो फीमेल्स के लिए अलग से यहाँ पे पोस्ट है। और जो मेल वैकेंसीज हैं वो ओपन वाली पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे। तो ओपन यहाँ पे लिखा है, तो ओपन का मतलब यह है कि मेल कैंडिडेट्स भी बिल्कुल आप लोग इस Vacancy को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं नीचे चेक कर लेता हूँ, इसमें नर्सिंग वाले जो कैंडिडेट्स हैं, तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो पेज नंबर है थर्टी सेवन, ठीक है, तो थर्टी सेवन पेज नंबर पे आप लोग यहाँ पे आएंगे तो नियमित है ये Vacancy, रेगुलर बेसिस पे ये रिक्रूटमेंट है, जो कि अच्छी बात है। और ये STAFF NURSE की पोस्ट है, इसमें आ, कुल मिला के देखिए लिखा हुआ है मुख्य भाग से सत्तासी परसेंट जो सीट्स हैं यहाँ पे आ, आप लोगों को मेल और फीमेल दोनों के लिए ये Vacancy इसमें रहेंगी, ठीक है। तो देखिए मेल के लिए यहाँ पे ज़्यादातर सीट्स जो हैं मेल के लिए ही इसमें आप पे रहने वाली हैं। और फीमेल की जो पोस्ट है आप लोग यहाँ पे देखें, यहाँ पे अनरिजर्व में फीमेल की एक पोस्ट है। और यहाँ पे देखिए इस तरफ वाले सेक्शन में ये एक्स सर्विसमैन्स का कॉलम है और यहाँ पे टोटल करके आपको सीट्स यहाँ पे बताई जा रही। और यहाँ पे कुछ दिव्यांग कैंडिडेट्स के लिए भी वैकेंसीज हैं। तो ये ना सोचे कि देखिए इसमें फ़ीमेल की पोस्ट नहीं है, तो मैंने आपको पहले भी बोला था फ़ीमेल की जो पोस्ट रहती हैं ये ओपन कैटेगरी में भी यहाँ पे अलाउड रहती हैं, यानी कि फ़ीमेल की जितनी भी पोस्ट हैं उनमें जो फीमेल है मेल पोस्ट पे भी सिलेक्शन ले सकती हैं। तो फीमेल कैंडिडेट्स को ये बेनिफिट रहता है कि वो मेल सीट्स पे भी सिलेक्शन ले सकती हैं, क्योंकि मेल की जो सीट्स रहती हैं ये ओपन कैटेगरी के अंतर्गत यहाँ पे आती है। फीमेल कैंडिडेट्स यहाँ पर अच्छे मार्क्स यहाँ पे लेकर आए तो उसको मेल आ, मेल कैंडिडेट की जो सीट है वो यहाँ पे अलॉट हो जाती है। लेकिन शर्त यह है कि मार्क्स अच्छे आना चाहिए उस फीमेल कैंडिडेट के, तभी वो सीट्स यहाँ पे ओपन कैटेगरी में उसको अलॉट होती है। और यदि आपको लगता है कि आपके कैटेगरी में सीट्स कम है तो आप लोग अनरिजर्व से भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, तो ये आपको मालूम ही होगा। तो ये जानकारी भी आपके साथ मैंने यहाँ पे डिस्कस की। तो मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स जो हैं इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और रेगुलर बेसिस पे ये रिक्रूटमेंट है, तो ये जानकारी भी आपके साथ मैंने यहाँ पे डिस्कस कर ली। अब दोस्तों यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग एग्ज़ाम को इन्फॉर्मेशन को लेकर। तो एग्ज़ाम की क्या इन्फॉर्मेशन है आइए देख लेते हैं। तो एग्ज़ाम के लिए यहाँ पे एक पॉइंट आपको दिया गया है, वहाँ पे आपको नेगेटिव मार्किंग और एग्ज़ाम में कितने सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है, कौन-कौन से ट्रेड से आपके यहाँ पे सवाल हैं, ऑनलाइन एग्ज़ाम है या ऑफलाइन एग्ज़ाम है। तो देखिए चयन प्रक्रिया साफ-साफ यहाँ पे लिखा है, ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो चयन प्रक्रिया में ऑनलाइन अप्लाई आपको करना है सबसे पहले तो। और देखिए लिखा है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी में प्राप्त अंकों के आधार पर किया जाएगा। तो ऑनलाइन रिटन एग्ज़ाम जो है आप लोगों का कंडक्ट कराया जाएगा। ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम है। जैसे आप लोग M P C H O का एग्ज़ाम देकर आए हैं M P N H M staff nurse का एग्ज़ाम देकर आए हैं, ठीक है, एम पी ग्रुप फाइव का ऑनलाइन एग्ज़ाम देकर आए हैं, तो ऐसे ही इसका एग्ज़ाम होगा। और यहाँ पे दोस्तों देखिए लिखा है मध्य प्रदेश राज्य के शहरों में आयोजित की जाएगी, जिसकी जानकारी आवेदक ऑनलाइन आवेदन में दी गई है। तो एग्ज़ाम के जो सेंटर्स हैं आपको एप्लीकेशन फॉर्म में देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोग देख लेना, ठीक है। अब आ जाते हैं कितने सवाल होंगे और यहाँ पे कितने अंक यहाँ पे कैरी करेंगे, नेगेटिव मार्किंग इन्फॉर्मेशन। तो देखिए लिखा है परीक्षा 100 प्रश्नों की होगी, जिसमें प्रत्येक एक प्रश्न एक अंक का बहुविकल्पीय होगा। तो 100 सवाल इसमें आपके यहाँ पे पूछे जाने वाले हैं। नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है आपके 100 हैं और एक सवाल एक नंबर का आपका इसमें होगा। परीक्षा में 75 प्रश्न संबंधित विषय पर आधारित होंगे। तो 100 में से जो 75 आप लोगों के सवाल हैं तो ये आपके ट्रेड से संबंधित होंगे। ट्रेड से मतलब यहाँ पे क्या है आ, कि जो भी आप लोग नर्सिंग का पार्ट पढ़ के आए हैं, ठीक है, नर्सिंग का जो भी आप लोगों ने आ, कोर्स किया है, तो नर्सिंग से आपके 75 सवाल इनमें आप पे पूछे जाएंगे। लिखा है शेष 25 प्रश्न सामान्य ज्ञान, अभिरुचि, तार्किक योग्यता इत्यादि से संबंधित होंगे। तो बाकी का जो पार्ट है 25 सवाल, बाकी के जो 25 सवाल बचते हैं वो आप लोगों के जनरल पार्ट से पूछे जाएंगे। इसमें क्या क्या होगा, सामान्य ज्ञान Gk होगा और तार्किक जो आप लोगों की रीजनिंग है, ठीक है, तो रीजनिंग का पार्ट भी होगा और हो सकता है इसमें मैथ का थोड़ा बहुत पार्ट भी इसमें पूछा जाए। तो ये कुछ जनरल पार्ट है तो ये ज़्यादा कठिन नहीं आता है, आप लोगों को इजीली बन जाएगा। तो 75 सवाल आपकी ट्रेड से और 25 सवाल जो है आप लोगों के जनरल पार्ट से पूछा जाने वाला है। अब ध्यान दीजिए, लिखा है परीक्षा में अभ्यर्थी द्वारा दिए गए गलत उत्तर का नकारात्मक अंकन नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। तो अच्छी बात है कि कोई भी इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नेगेटिव मार्किंग आपकी इसमें आप पे नहीं रहने वाली है। कोई भी गलत आंसर आप लोग सेलेक्ट कर लेते हैं तो इसका कोई भी अंक नहीं काटा जाएगा। तो नो नेगेटिव मार्किंग ये पूरा एग्ज़ाम आपका रहने वाला है। और देखिए लिखा है इंग्लिश हिंदी दोनों भाषाओं में होगा। तो जो भी एग्ज़ाम है आपका इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में आपका इसमें आप पे रहने वाला है। तो इस Vacancy को बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ आप चाहें तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। रही बात syllabus की, तो syllabus देखिए इसमें आपको प्रोवाइड नहीं कराया गया है, syllabus इसमें आपको यहाँ पे नहीं दिया गया है और हो सकता है syllabus आपको बाद में प्रोवाइड कराया जाए, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन देखिए अभी कुछ समय पहले असिस्टेंट इंजीनियर का आपका एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है, आई थिंक इलेक्ट्रिकल वाले थे, मैकेनिकल वाले थे और इलेक्ट्रॉनिक्स वाले थे। तो असिस्टेंट इंजीनियर का जो एग्ज़ाम था उसमें syllabus जो है अलग से आप लोगों को प्रोवाइड कराया गया। अभी भी पोर्टल पे इनका syllabus अपलोडेड है एमपी ऑनलाइन के पोर्टल पे। तो उस समय इस Vacancy का syllabus दिया गया, तो अभी ये Vacancy आई है तो हो सकता है syllabus बाद में आपको प्रोवाइड कराया जाए, और यदि syllabus आपको बाद में प्रोवाइड नहीं कराया जाए तो नर्सिंग का पूरा आप लोगों को पढ़ना होगा। 75 मार्क्स का नर्सिंग का जो पार्ट है आपका, जो सवाल पूछे जाएंगे 75 अंकों के, तो नर्सिंग के आपको जितने भी टॉपिक्स हैं उन्हीं में से आपका ये कवर किया जाएगा। और वैसे ही जैसे ही syllabus आता है, इसकी कोई इन्फॉर्मेशन आती है, तो कोई भी घबराने वाली बात नहीं है, मैं अपडेट ज़रूर कवर करूंगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। तो इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी चीज़ें हमने यहाँ पे डिस्कस की, और एक बार मैं आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी ले चलता हूँ। तो देखिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, तो यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल, इस पे आप लोग क्लिक कर देना, आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा और आप लोग अपना Online form fill कर सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी जानकारी डिस्कस की, उम्मीद करता हूँ अपडेट आपको ज़रूर मिला होगा। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आगे के हर अपडेट्स भी इसी तरीके से मिलते रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.